दोस्तो एक बार गौतम बुद्ध के पास एक महिला आती है और उसके हाथ में उसका बच्चा होता है जो मर चुका होता है वह गौतम बुद्ध से कहती है प्रभू आप तो सर्वसक्तिमान है आप चाहो तो कुछ भी कर सकते हो कृप्या करके मेरे पुत्र को जीवित कर दो इतने में गौतम बुद्ध के सारे सिस्य उस इस्त्री की और आश्चर्य चकित होकर देखने लगते हैं बुद्ध उस महिला को देखकर समझ आते हैं कि जो लोग उनसे द्वेस और नफरत करते हैं उन्होंने उस महिला को उनके पास भेजा है ताकि बुद्ध उसके पुत्र को जीवित ना कर सके और वो महिला बुद्ध को बुरा भला कहने लगे बुद्ध के सिस्य ये देखकर सोचने लगे कि गौतम बुद्ध उस महिला के पुत्र को जीवित कैसे करेंगे तथा गौतम बुद्ध उस महिला को क्या जवाब देंगे कुछ देर चुप रहकर गौतम बुद महिला से बोले हाँ मैं आपके पुत्र को जीवित कर सकता हूँ यहाँ सुनकर महिला बहुत प्रसन हो जाती है लेकिन बुद के सीस्य सोचने लगे आखिर गौतम बुद इस महिला के पुत्र को जीवित कैसे करेंगे तब गौतम बुध ने महिला से कहा लेकिन इससे पहले मेरी भी एक सर्थ है महिला बोली कैसी सर्थ प्रभू तब गौतम बुध बोले तुम्हें मेरे लिए भिच्छा मांग कर लानी होगी लेकिन ध्यान रहे भिच्छा ऐसे घर से लानी होगी जहां उस घर और उसके परिवार में आज तक किसी भी व्यक्ति की मृत्यों ना हुई हो जहां सुनकर वह महिला पास ही के गाउं में भिख्षा मांगने चली जाती है उसे भिख्षा तो कई घर से मिल गया लेकिन पूरे नगर में ऐसा घर नहीं मिला जहां किसी की मृत्यों ना हुई हो साम होते होते महिला को समझ में आ जाता है कि इस नगर में तो क्या पूरे संसार में ढूरने पर भी ऐसा घर नहीं मिलेगा जहां किसी भी व्यक्ति की मृत्यों ना हुई हो वह पुना गौतम बुद्ध के पास जाती है और उनसे छमा मंगने लगती है तब गौतम बुद्ध कहते हैं यह संसार का अटल नियम है कि जो जन्म लिया है उसकी मृत्यू निश्चित है यह संसार भी नस्वर है यह भी सदयव नहीं रहेगा यह भी एक दिन नश्ट हो यही अनतिम और अटल सत्य है।